हेलो गाइस स्वागत है आप सबका एक बार फ्रेस से अटो एक नए वीडियो में और इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं फोर्स की गुर्खा से रिलेटेड कुछ नए अपडेट आए हैं तो यहां पे अपडेट की बात करी जाए तो जो इसका ब्रोशर है वो लीख हो चुका है जो कि आप अपनी स्क्रीन पर इस टाइम देख पा रहे होंगे और इस ब्रोशर में आप डिजाइन वाइस अगर बात करी जाए तो पूरी तरीके से सिमिलर है फोर्स की गुर्खा जैसा हमने इसको ऑटोएक्स पो 2020 में देखा था हमें जैसा कि आल्र प्रीएस जेनरेशन गुर्खा से काफी जादा रगेड लग रही थी जो कि मुझे परसनली काफी अक्छा लग रहा था नेक्स्ट अगर इसके इंटीरेस की बात करी जाए तो आपको काफी सारे नए फीचर्स देखने को मिलेंगे अगर इसको कंपेर किया जाए प्रीएस गुर्खा से हाला कि आप बहुत ज्यादा इससे कुछ एक्सपेक्ट मत करिएगा लेकिन यह है कि काफी अपडेटेड फीचर्स आपको इसके अंदर मिलने वाले हैं नेक्स यहां पर अगर एंजन की बात करीजा तो आपको बीएस सिक्स कंप्लाइंट इंजन मिलेगा जाह अगर बात करीजाएं इसके राइवल्स की तो इंडिया के अंदर इसके दो मेजर राइवल्स होने वाले हैं एक तो है नई जेनरेशन थार और दूसरी होने वाली है सुजुकी की जिमिनी फाइफ डॉर वाली अब यहां पर मुझे ऐसा पस नहीं लगता है कि यह जो गुर के अंदर लाइच होगी और प्राइजिंग की बात करीजे तो अल्मोस्त 10 से 15 रुपए के आसपास इसका प्राइज जो हो सकता है यानि कि 10 रुपए से स्टार्ट हो सकता है और 15 रुपए जो है वो जा सकता है हाई स्पेक वेरियंट के लिए तो आपको क्या लगता है इस क्या गुद्बाई और द्राइज सेफ